जय हिंद दोस्तों, स्वागत आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं DSSSB के द्वारा पूछे गए जीके के क्वेश्चंस, और ये सारे क्वेश्चंस 2019 से लेके 2021 तक के एग्जाम्स के हैं। ये है हमारा पार्ट नंबर वन, इसके अंदर हम 500 क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। इसके बाद हमारा पार्ट नंबर टू आएगा जिसके अंदर हम लास्ट 500 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। दोस्तों मैंने यहाँ पर आपके लिए एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस इसीलिए नहीं लिए हैं क्योंकि उनके अंदर फालतू का टाइम वेस्ट होता है। हमारा टारगेट ये है कि आपको जल्द से जल्द DSSSB के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कवर करवा पाएँ। दोस्तों ये सारे क्वेश्चंस आपके आने वाले DSSSB के सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, चाहे वो फी कलेक्टर सब इंस्पेक्टर का एग्जाम हो, DTC junior clerk का एग्जाम हो, कोई भी एग्जाम हो DSSSB का, उसके अंदर ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहने वाले हैं। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, लोकरंजन एक वार्षिक नृत्य उत्सव है, निम्नलिखित में से किस राज्य में आयोजित किया जाता है? तो ये किया जाता है मध्य प्रदेश के अंदर। दोस्तों हमने आपके लिए फेस्टिवल और डांस की जितने भी फेस्टिवल और डांस टीसीएस के द्वारा पूछे गए हैं उसकी वीडियो अपलोड कर रखी है, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है, तो आप जरूर देखिएगा उस वीडियो को भी। नेक्स्ट, बरेदी निम्नलिखित में से किस राज्य का नृत्य है? तो ये है मध्य प्रदेश का। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड, पत्तियों पर पाए जाने वाले छोटे छिद्र जो पौधों में वाष्प वाष्पोत्सर्जन में सहायता करते हैं क्या कहलाते हैं? तो यह है स्टोमेटा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा एक जैविक रासायनिक परिरक्षक है जिसका उपयोग खाद्य संरक्षण में किया जाता है? तो ये है sodium benzoate. Very very important question है सारे ये। नेक्स्ट, वायु प्रदूषण में अम्लीय वर्षा पैदा करने वाले मुख्य रसायन ब्लैंक और नाइट्रोजन है। तो ये है सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन। अम्लीय वर्षा किन के कारण होती है? सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन के कारण। नेक्स्ट, पृथ्वी की सतह पर पानी का प्रतिशत कितना है? तो ये है इकहत्तर प्रतिशत। और दोस्तों साथ ही मैं आपको बता दूं, अगर आप MOCK TEST बाई करना चाहते हैं जो कि पीडीएफ फॉर्म के अंदर है, JUNIOR CLERK के, फी कलेक्टर सब इंस्पेक्टर के, पर्सनल असिस्टेंट के, आपको एक ही पीडीएफ प्रोवाइड करवाई जाएगी इन सभी के MOCK TEST की। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप 9728275755 हमारा WhatsApp नंबर है, इस पर आप हमें संपर्क कर सकते हैं, जिसके अंदर हम आपको बारह प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड करवाएंगे जो कि हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में रहने वाले हैं। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन भारत में अंतिम ऋण ऋणदाता यानी कि lender of last resort English में बोले तो के रूप में कार्य करता है? तो ये है भारतीय रिजर्व बैंक। नेक्स्ट, भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मान प्रतिष्ठित भारत रत्न से सम्मानित होने वाले पहले संगीतकार का चयन करें। तो ये थे मदुरई शनमुखा वदिवु सुब्बु लक्ष्मी। नेक्स्ट, बल की इकाई की अंतर्राष्ट्रीय प्रणाली है प्रणाली क्या है? तो ये है न्यूटन। नेक्स्ट, मानव शरीर में सबसे बड़ा आंतरिक अंग कौन सा है? तो ये है यकृत, लीवर। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस राज्य के साथ भूटान साम्राज्य अपनी सीमा साझा नहीं करता है? तो ये है नागालैंड। ठीक है, नेक्स्ट, प्रसिद्ध दिलवाड़ा मंदिर कहाँ स्थित है? तो यह है माउंट आबू राजस्थान के अंदर। नेक्स्ट, डैश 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 को पादप जगत के उभयचर भी कहा जाता है, तो ये कहा जाता है ब्रायोफाइटा को। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 14, सबसे व्यापक रूप से प्रचलित कृषि तकनीक क्या है जो पूरे भारत में देखी जा सकती है, जहां किसान और या उसका परिवार अपने लिए या स्थानीय बाजार में बिक्री के लिए अनाज उगाता है? तो ये कृषि होती है निर्वाह कृषि। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस गैस ने ग्लोबल वार्मिंग की प्रक्रिया में परोक्ष रूप से महत्वपूर्ण योगदान दिया है? तो यह है क्लोरोफ्लोरोकार्बन। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से बाबर को पानीपत की पहली लड़ाई में इब्राहिम लोदी पर निर्णायक विजय प्राप्त करने में मदद की थी? तो ये थी बाबर की बंदूकें और नई युद्ध रणनीति। नेक्स्ट, नालंदा और विक्रमशिला विश्वविद्यालय निम्नलिखित में से किस राजवंश द्वारा विकसित किए गए थे? तो किए गए थे गुप्त राजवंश के द्वारा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सबसे छोटा, भूगर्भीय रूप से सबसे युवा और भौतिक रूप से दुनिया के प्रमुख महासागरों में सबसे जटिल है? तो यह है हिंद महासागर। काफी बार रिपीट होता है क्वेश्चन। नेक्स्ट, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसने की थी? तो ये की थी एलन ऑक्टेवियन ह्यूम ने। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस महिला को हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के मुख्य अर्थशास्त्री के रूप में नियुक्त किया गया है? तो ये है Geeta Gopinath. Very very important. Next, निम्नलिखित में से किसने प्रसिद्ध पुस्तक रंगभूमि लिखी है? तो ये लिखी है प्रेमचंद ने, मुंशी प्रेमचंद ने। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसे उन्नीस सौ तिरासी के विश्व कप क्रिकेट फाइनल मैच में प्लेयर ऑफ द मैच घोषित किया गया था? तो ये थे महिंदर अमरनाथ। नेक्स्ट, सिंधु घाटी सभ्यता में सबसे प्रसिद्ध संरचनाओं में से एक महान स्नानाघर निम्नलिखित में से किस स्थान पर पाए जाते हैं? तो ये पाए जाते हैं मोहनजोदड़ो पर। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस वर्ष में राष्ट्र संघ की स्थापना की गई थी? तो राष्ट्र संघ की स्थापना हुई थी 1920 के अंदर। नेक्स्ट, संविधान सभा को स्वतंत्र भारत के लिए संविधान का मसौदा तैयार करने के लिए करने के अपने ऐतिहासिक कार्य को पूरा करने में कितने दिन लगे थे? तो इनको दिन लगे थे 2 साल 11 महीने 17 दिन। ये डाटा आपको याद रखना है। नेक्स्ट, संविधान सभा द्वारा भारत के संविधान को कब अपनाया गया था? तो ये अपनाया गया था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसने ए सुटेबल बॉय पुस्तक लिखी है? तो लिखी है विक्रम सेठ ने। नेक्स्ट, मुगल बादशाह अकबर द्वारा स्थापित नए धर्म का नाम क्या था? तो इन्होंने नया धर्म एक स्थापित किया था जिसका नाम था दीन ए इलाही। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसने सेलेस्टियल पुस्तक के लिए मैन बुकर अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार जीता था?
तो ये जीता था जोका अलहार्थी ने। नेक्स्ट, शरीर में भोजन ग्रहण करने की प्रक्रिया कहलाती है, तो ये कहती कहलाती है अंतःग्रहण। नेक्स्ट, एस्केरिस खालिस्तान का परजीवी है, तो ये है आंत का। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन मार्बल कैंसर घटना का कारण है? तो यह है अमल वर्षा, अम्लीय वर्षा। नेक्स्ट, लाई हरोबा खालिस्तान के मुख्य त्योहारों और लोक नृत्यों में से एक है, तो ये है मणिपुर का। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस राज्य में नर्मदा नदी बहती है? ये बहती है मध्य प्रदेश और गुजरात के अंदर। नेक्स्ट, यहाँ पर आपको रासायनिक नाम बताना है। सिरके का रासायनिक नाम क्या है और बेकिंग सोडे का रासायनिक नाम क्या है? सिरके का रासायनिक नाम है एसिटिक अम्ल और बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम है सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। इसके फॉर्मूलाज भी आपको याद होने चाहिए। नेक्स्ट, मांडो खालिस्तान का एक बहुत लोकप्रिय क्षेत्रीय संगीत है, तो ये है गोवा का। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी फसल विश्व की प्रमुख खाद्य फसल है और उष्णकटिबंधीय और उपोष्णकटिबंधीय क्षेत्रों का मुख्य आहार है? तो ये है आपकी चावल। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 38, यदि निम्नलिखित देशों को उनकी जनसंख्या के घटते क्रम में व्यवस्थित किया जाए तो सही क्रम क्या होगा? तो सबसे ज़्यादा है चीन की, भारत की, अमेरिका, इंडोनेशिया। ये क्रम आपको याद रखना है। नेक्स्ट, जन्मजात प्रतिरक्षा क्या है? इंग्लिश में बोले तो इन्नेट इम्यूनिटी। तो ये जन्म के समय उपस्थित होती है, उसी को हम बोलते हैं innate immunity, present at the birth. Next, India Gate को किसके द्वारा किसके बाद डिजाइन किया गया था? तो इंडिया गेट को एडवर्ड ल्यूटियंस ने डिजाइन किया था प्रथम विश्व युद्ध के बाद। नेक्स्ट, टेनिस में ग्रैंड स्लैम के अंतर्गत कितने टूर्नामेंट आते हैं? तो ये आते हैं 4 टूर्नामेंट। कौन कौन से आते हैं आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें बताना है। नेक्स्ट, खिलजी वंश का संबंध किस काल से है? तो खिलजी वंश का संबंध है 1290 से 1320 के काल से। नेक्स्ट, वंदे मातरम आंदोलन के विरोध में शुरू किया गया था। तो वंदे मातरम आंदोलन 1905 के बंगाल विभाजन के विरोध में शुरू किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, किस मुगल सम्राट का मिर्जा कामरान नाम का एक भाई था जिसने उसके खिलाफ साजिश रची थी? तो ये भाई था हुमायूं का। नेक्स्ट, भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक कैग के एक स्वतंत्र कार्यालय का प्रावधान करता है? तो यह है अनुच्छेद 148।
नेक्स्ट, होल्ट मैकेंजी ने खालिस्तान की एक प्रणाली तैयार की जो वर्ष खालिस्तान में लागू हुई। तो होल्ट मैकेंजी ने राजस्व की एक नई प्रणाली विकसित की थी जो 1822 के अंदर लागू हुई थी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस भारतीय खिलाड़ी को ढींग एक्सप्रेस के नाम से जाना जाता है? तो जाने जाते हैं हिमा दास। नेक्स्ट, किस व्यक्ति को भारत के राष्ट्रपति के रूप में अधिकतम एक व्यक्ति को भारत के राष्ट्रपति के रूप में अधिकतम कितने कार्यालय कार्यकाल के लिए चुना जा सकता है? तो इसके इनको कितने भी बार चुना जा सकता है, कोई इसकी लिमिट्स नहीं है। नेक्स्ट, रसायन विज्ञान और भौतिकी दोनों के लिए नोबेल पुरस्कार जीतने वाली पहला पहली महिला वैज्ञानिक कौन है? तो ये हैं madam Marie Curie. Next, I do what I do पुस्तक के लेखक कौन है? दोस्तों books and authors most important है, 2021 की बुक्स एंड ऑथर्स आप याद करके जाइएगा। तो ये है रघुराम राजन। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस नदी को तिब्बत में सांगपो और बांग्लादेश में जमुना के नाम से जाना जाता है? तो ये है ब्रह्मपुत्र। नेक्स्ट, उत्तक और रक्त और अस्थि मज्जा परीक्षणों की बायोप्सी और हिस्टोपैथोलॉजिकल अध्ययन इसके लिए नैदानिक परीक्षण है, तो किया जाता है बायोप्सी टेस्ट आपका किया जाता है कैंसर के ट्रीटमेंट के लिए। नेक्स्ट, फयांग सेडुप के फयांग मठ में एक त्यौहार है, तो ये है लद्दाख। ठीक है, और आपको फयांग मठ भी याद होना चाहिए, फयांग मठ कहाँ पर है? लद्दाख के अंदर। नेक्स्ट, भोजन में कार्बोहाइड्रेट की उपस्थिति दर्शाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा परीक्षण किया जाता है? तो किया जाता है स्टार्च परीक्षण। नेक्स्ट, ग्रसनी संवेदांग किसका पता लगाती हैं और घ्राण संवेदांग किसका पता लगाती हैं? तो ग्रसनी संवेदांग आपके स्वाद का यानी कि गस्टेटरी रिसेप्टर्स आपका स्वाद का टेस्ट का पता लगाती हैं, जबकि घ्राण ओल्फैक्टरी रिसेप्टर्स गंध का यहाँ पर पता लगाती हैं। नेक्स्ट, बुरा गाथा खालिस्तान के गाथा गीत का एक अत्यधिक नाटकीय रूप है, तो ये है आंध्र प्रदेश का। नेक्स्ट, गोलकुंडा किला कहाँ स्थित है? गोलकुंडा किला है हैदराबाद के अंदर। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस विकल्प में भारत में उत्तर से दक्षिण तक पर्वत श्रृंखलाओं का सही क्रम है? तो उत्तर से दक्षिण में आपको अरेंज करनी थी। सबसे पहले आती है काराकोरम, लद्दाख, जास्कर और शिवालिक। काराकोरम, लद्दाख, जास्कर और शिवालिक। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा अजैविक कारक बीज को प्रभावित करता है जब वे युवा पौधों में विकसित होते हैं? तो हवा, पानी, गर्मी और प्रकाश। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन फ्रांस के वर्तमान राष्ट्रपति हैं? तो यह है इमैनुअल मैक्रोन।
नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस विकल्प में कालानु कालानुक्रमिक रूप से मुगल सम्राटों का सही क्रम है? तो सबसे पहले हुमायूं, फिर अकबर, फिर जहांगीर और फिर शाहजहां। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसे आधुनिक रसायन विज्ञान का जनक माना जाता है? तो ये है आपके Antoine Laurent de Lavoisier. Next, उस पुस्तक का नाम क्या है जिसमें बौद्ध संघों द्वारा बनाए गए नियम निर्धारित किए गए थे? तो ये है महाभिनिष्क्रमण। नेक्स्ट, भारत का अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार कहाँ तक फैला हुआ है? तो ये है आठ डिग्री चार नॉर्थ से सैंतीस डिग्री छः नॉर्थ से लेकर अड़सठ डिग्री सात ईस्ट और सत्तानवे डिग्री पच्चीस ईस्ट। ठीक है, इन दोनों के अंदर उनतीस उनतीस यहाँ पर ऐड होता है, ऐसे भी आप याद कर सकते हैं। निम्नलिखित में से किस स्टेडियम में ओडीआई विश्व कप 2019 का फाइनल मैच आयोजित किया गया था? तो ये क्वेश्चन अब तक पूछा जाता है लॉर्ड्स के अंदर। नेक्स्ट, लॉर्ड हेस्टिंग्स किस वर्ष भारत के पहले गवर्नर जनरल बने थे? तो ये बने थे 1773 के अंदर। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन लंदन में बसे एक व्यापारिक व्यापारी और प्रचारक थे और कुछ समय के लिए ब्रिटिश संसद के सदस्य भी थे? तो ये थे दादा भाई नौरोजी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा संविधान संशोधन अधिनियम भारत से पाकिस्तान में बेरुबारी संघ संख्या 12 के हस्तांतरण से संबंधित है? तो यह है नौवां संविधान संशोधन अधिनियम। नेक्स्ट आता है, निम्नलिखित में से कौन दिल्ली सल्तनत के सैयद वंश से संबंधित है? तो यह है खिज्र खान। नेक्स्ट, जीव विज्ञान में डेंड्राइट, अक्षतंतु और नाभिक एक खालिस्तान का हिस्सा है, तो यह है न्यूरॉन का। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से पृथ्वी के फेफड़े के रूप में जाना जाता है, तो ये जाने जाते हैं अमेजन वर्षावन। नेक्स्ट, प्रकृति में कितने प्रकार के रेडियोधर्मी क्षय होते हैं? तो ये होते हैं तीन प्रकार के। नेक्स्ट, भारतीय रिजर्व बैंक के पहले गवर्नर कौन थे? तो ये थे sir Osborne Smith. Next, Amer किले में निम्नलिखित में से कौन सी संरचना है? तो यह है जय मीनार। आमेर किला कहाँ पर आपका? राजस्थान के अंदर। फर्स्ट ब्लैंक दिया गया है में अंतिम चरण में ग्लूकोज, फिर सेकंड ब्लैंक है में परिवर्तित होता है। तो ग्लाइकोलाइसिस की जो प्रोसेस होती है उसके अंदर ग्लूकोज जो होता है वो पायरुविक अम्ल के अंदर परिवर्तित होता है। नेक्स्ट, मुदियट्टू निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य का पारंपरिक लोक रंगमंच है? तो ये है केरल का।
नेक्स्ट, कुचिपुड़ी नृत्य किस राज्य से उत्पन्न हुआ था? तो ये हुआ था आंध्र प्रदेश से। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसका अर्थ नई जलोढ़क है? तो यह है खादर। पुरानी जलोढ़क है बांगर। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा त्यौहार नेपाल और उत्तरी भारत दोनों में एक प्रमुख त्यौहार है? तो यह है तीज। नेक्स्ट, व्यपगत का सिद्धांत या इसका दूसरा नाम है हड़प की नीति किस वर्ष पेश किया गया था? तो यह हुआ था 1848। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस क्रिकेटर के पास टेस्ट मैचों में सर्वाधिक बल्लेबाजी औसत का रिकॉर्ड है? तो यह है डॉन ब्रैडमैन के पास। नेक्स्ट, भारत में प्रथम अंग्रेजी कारखाना किस वर्ष स्थापित किया गया था? तो ये किया गया था 1651 के अंदर। नेक्स्ट करते हैं, निम्नलिखित में से कौन कैंसर चिकित्सा की खोज के लिए जाना जाता है? तो ये है जेम्स पी एलिसन। नेक्स्ट, भारतीय संविधान का कौन सा भाग चुनाव के बारे में बताता है? तो भाग पंद्रह, भाग पंद्रह चुनाव के बारे में बताता है आपका। नेक्स्ट, एमसी मैरी कॉम किस भारतीय राज्य से हैं? तो ये है मणिपुर से। नेक्स्ट, विश्व बैंक समूह की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो ये की गई थी 1944 के अंदर। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? वाशिंगटन डीसी के अंदर। नेक्स्ट, राहुल चौधरी का संबंध किस खेल से है? तो राहुल चौधरी का संबंध है कबड्डी से। नेक्स्ट, भारतीय एक दिवसीय क्रिकेट के कप्तान कौन थे जब भारत ने उन्नीस सौ तिरासी में विश्व कप जीता था? तो उस समय कप्तान थे कपिल देव। नेक्स्ट, अनुच्छेद आपको बताना है, ठीक है, और सेकंड ऑप्शन में आपको बताना है कौन सा अनुच्छेद है वो के तहत आपातकाल भारत में अब तक घोषित नहीं किया गया है। तो वित्तीय आपातकाल जो है, जो अनुच्छेद 360 के अंतर्गत आता है, उसके 360 के अंतर्गत आता है, वो अब तक भारत में घोषित नहीं किया गया है, यानी कि लागू नहीं किया गया है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन से बलिदान जो वैदिक काल के दौरान किए गए थे? तो ये थे राजसूय और अश्वमेध यज्ञ या बलिदान बोल सकते हैं इसको। नेक्स्ट, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद सिक्किम को संघ से जोड़ता है? तो यह है अनुच्छेद दो के। नेक्स्ट, वन इंडियन गर्ल पुस्तक के लेखक कौन है? तो यह है चेतन भगत। नेक्स्ट, संविधान सभा में निम्नलिखित में से किसने संविधान बनाने के लिए हिंदी भाषा का प्रयोग करने की आक्रामक दलील दी थी? तो ये दी थी आर वी धुलेकर ने। नेक्स्ट, जेम्स वाट को किसके आविष्कार के लिए जाना जाता है? तो इन्होंने आविष्कार किया था भाप इंजन, जेट इंजन का। वुचेरिया फाइलेरिया कीड़े कारण होते हैं, तो आपको ऑप्शन में तीनों मिल सकते हैं, कंफ्यूज नहीं होना है। शलीपद आ जाए ऑप्शन में, फील पाँव आ जाए या हाथी पाँव आ जाए, ठीक है, तो इसीलिए मैंने यहाँ पर तीनों यहाँ पर ऐड किए हैं। नेक्स्ट, ब्रह्मोत्सव खालिस्तान के प्रमुख त्योहारों में से एक है, तो ये है आंध्र प्रदेश का त्यौहार। नेक्स्ट, यह स्मारक अंजुमन बानो बेगम को समर्पित है। अमानत खान सिराजी इसके सुलेखक थे। यह कौन सा स्मारक है? तो यह है ताज महल।
नेक्स्ट, भारत में साक्षरता दर खालिस्तान से ऊपर की जनसंख्या के प्र, के प्रतिशत को दर्शाती है जो पढ़ लिख सकता है और समझ के साथ अंक गणितीय गणना करने में क्षमता रखता है, तो यह सात साल से ऊपर। नेक्स्ट, आर्थिक सर्वेक्षण 2018-19 के अनुसार यदि भारत अब से हर साल सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी में आठ प्रतिशत की वास्तविक वास्तविक वार्षिक वृद्धि दर से बढ़ता है तो यह पाँच ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर की अर्थव्यवस्था बन जाएगा। कब तक? तो ये बनेगा 2024 से लेके 25 तक। नेक्स्ट, पेचिस प्लेग, डिप्थीरिया आदि के कारण होते हैं, तो ये होते हैं जीवाणु के कारण। नेक्स्ट, दिमित्री मेंडलीव को किसके विकास में उनके योगदान के लिए जाना जाता है? तो इन्होंने आवर्त सारणी का विकास किया था, उसके योगदान के लिए दिमित्री मेंडलीव को जाना जाता है। नेक्स्ट, सचिन बंसल किसके सह संस्थापक हैं? तो ये हैं फ्लिपकार्ट के। नेक्स्ट, देखिए दोस्तों फिल इन द ब्लैंक्स कितने पूछे जाते हैं। फर्स्ट ब्लैंक दिया है आपका, भारत का सबसे पुराना क्रिकेट स्टेडियम है जो कहाँ स्थित है? तो भारत का सबसे पुराना स्टेडियम है ईडन गार्डन कोलकाता के अंदर। नेक्स्ट, मेगस्थनीज किसका राजदूत था जिसे खालिस्तान के दरबार में भेजा गया था? मेगस्थनीज सेल्यूकस प्रथम निकेटर का राजदूत था और इसे चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा गया था। नेक्स्ट, भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में प्रधानमंत्री के कर्तव्यों का उल्लेख किया गया है? तो यह है अनुच्छेद अठहत्तर। अनुच्छेद अठहत्तर के अंदर प्रधानमंत्री के कर्तव्यों का उल्लेख किया गया है। नेक्स्ट, जब नदियों की प्राथमिक सहायक नदियां एक दूसरे के समानांतर बहती हैं और द्वितीयक सहायक नदियां उनसे समकोण पर मिलती हैं तो इस पैटर्न को क्या कहते हैं? तो ये पैटर्न होता है आपका ट्रेलिस पैटर्न। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा स्थान क्रेवा संरचनाओं के लिए प्रसिद्ध है जो जफरान की खेती के लिए उपयोगी है? तो यह है कश्मीरी हिमालय। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस पोषित स्तर में ऊर्जा की अधिकतम मात्रा होती है? तो ये होती है प्रोड्यूसर्स के अंदर। ठीक है। नेक्स्ट, भटियाली कहाँ का लोक संगीत है? तो यह है पश्चिम बंगाल का। नेक्स्ट, रासायनिक रूप से फर्स्ट ब्लैंक दिया गया है, चूना, लोहा, मैग्नीशिया और एल्यूमिनियम में समृद्ध है। इनमें सेकंड ब्लैंक है भी होता है, लेकिन फास्फोरस, नाइट्रोजन और कार्बनिक पदार्थों की कमी होती है। तो काली मिट्टी के अंदर चूना, लोहा, मैग्नीशिया, एल्यूमिनियम काफ़ी ज़्यादा ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है और दोस्तों इसके अंदर पोटाश भी होता है, लेकिन फास्फोरस, नाइट्रोजन, कार्बनिक पदार्थों की यहाँ पर कमी होती है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा संगठन एमएसपी के निर्णय पर सिफारिशें देता है? तो यह है सी ए सी पी।
नेक्स्ट, एडमिरल करमबीर सिंह ने भारतीय नौसेना की कमान फर्स्ट ब्लैंक है को सेकंड ब्लैंक है chief of the naval staff के रूप में ग्रहण की थी। तो एडमिरल करमबीर सिंह ने भारतीय नौसेना की कमान 31 मई 2019 को इकतीस मई 2019 को ग्रहण की थी और ये है chief of the naval staff twenty fourth number के। ठीक है, नेक्स्ट, ऑफसाइड ट्रैप शब्दावली का प्रयोग किस खेल में किया जाता है? तो इसका उपयोग किया जाता है फुटबॉल के अंदर। नेक्स्ट, किस संविधान संशोधन अधिनियम ने भारतीय संविधान में शिक्षा का अधिकार प्रावधान सम्मिलित किया था? तो यह था छियासीवां संविधान संशोधन। नेक्स्ट, भारत अपने फर्स्ट ब्लैंक दिया गया मिलियन वर्ग किलोमीटर के क्षेत्रफल के साथ भारत का जो क्षेत्रफल है वो है तीन पॉइंट अट्ठाईस मिलियन वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल है इसका, और यह दुनिया का भूमि सतह क्षेत्रफल का 2.4 प्रतिशत है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, याद कर लीजिएगा इस डाटा को। नेक्स्ट, खालिस्तान एक महान नाटककार थे जो अपने नाटक उत्तर रामचरित्रम, जो राम के बाद के जीवन से संबंधित था, के लिए जाने जाते हैं। तो ये है भवभूति। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस भारतीय शहर में विश्व का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम बनाया जा रहा है? तो ये बन के तैयार भी हो चुका है अहमदाबाद के अंदर, नरेंद्र मोदी स्टेडियम इसका नाम है। सेकंड आपका बन रहा है राजस्थान के अंदर। नेक्स्ट, संविधान सभा में जवाहर नेहरू, जवाहरलाल नेहरू किसके अध्यक्ष थे? तो ये थे संघ संविधान समिति और संघ शक्ति समिति के अध्यक्ष थे। नेक्स्ट, ग्रेट हिमालयन रेंज की अनुमानित लंबाई आपको बतानी है, जिसे केंद्रीय अक्षीय रेंज के रूप में भी जाना जाता है। पूर्व से पश्चिम तक कितनी है और उसकी चौड़ाई उत्तर से दक्षिण तक कितनी है? तो दोस्तों इसकी लंबाई जो है पूर्व से पश्चिम तक 2500 किलोमीटर है और इसकी चौड़ाई उत्तर से दक्षिण तक 160 से 400 किलोमीटर तक है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा पोषक तत्व हमारी त्वचा और आंखों को स्वस्थ रखता है? तो यह है विटामिन ए। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन हरी शैवाल का उदाहरण है? तो यह है क्लाइमेडोमोनास। नेक्स्ट, यह रोग एक रोगजनक जीवाणु के कारण होता है और आंतों को प्रभावित करता है। इसकी पुष्टि विडाल टेस्ट से हो, हो सकती है। रोग की पहचान करें तो यह है आंत्र ज्वर। ठीक है। नेक्स्ट, भारत को अपना पहला सेंट्रल बैंक किस वर्ष मिला था? तो ये मिला था 1935 के अंदर। नेक्स्ट, लोकिया लोटिया का क्षेत्रीय संगीत है, तो यह है राजस्थान का। नेक्स्ट, मानव गैस्ट्रिक ग्रंथियों में निम्न में से किस प्रकार की कोशिकाएं मौजूद होती हैं? तो ये होती हैं श्लेष्म गर्दन की कोशिकाएं, पेप्टिक या मुख्य कोशिकाएं, पार्श्विका या ऑक्जेंटिक कोशिकाएं। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी खरीफ की फसलें हैं? तो यह है चावल और कपास।
नेक्स्ट, जनसंख्या 2011 भारत में जनगणना का कौन सा संस्करण था? तो ये था पंद्रहवां, ठीक है। और 2021 में कौन सा संस्करण होगा? सोलहवां। नेक्स्ट, ओधरा मगध को किस भारतीय शास्त्रीय नृत्य का अग्रदूत माना जाता है? तो इनको माना जाता है ओडिसी शास्त्रीय नृत्य का। नेक्स्ट, मुंबई में अपोलो बंदर में अंग्रेजों द्वारा एक स्मारक बनाया गया था और ब्रिटिश वास्तुकार जॉर्ज विटेट द्वारा डिजाइन किया गया था। यह स्मारक किसकी यात्रा की स्मृति में बनाया गया था? तो यह स्मारक किंग जॉर्ज पंचम की स्मृति में बनाया गया था। अपोलो बंदर कहाँ पर है? मुंबई के अंदर। तीन पॉइंट आपको याद रखने हैं। अपोलो बंदर के अंदर एक स्मारक बनाया गया है मुंबई के अंदर और इसका डिजाइन किया था जॉर्ज विटेट ने और किसकी याद में बनाया गया था? किंग जॉर्ज पंचम। नेक्स्ट, इन पुस्तकों के लेखक कौन है? Why I am Hindu an era of darkness, तो ये है शशि थरूर। नेक्स्ट, मुगल दरबार के कौन से इतिहास और दस्तावेज सोलहवीं और सत्रहवीं शताब्दी की आरंभिक कृषि इतिहास का प्रमुख स्रोत है? तो यह है आईने अकबरी। नेक्स्ट, यह एक बहुदेशीय संगठन है जिसके अंदर दस सदस्य देश हैं। इसका जो गठन था उन्नीस सौ सड़सठ में हुआ था। यह कौन सा संगठन है? तो यह है आसियान। इसके अंदर देश कितने हैं? दस, और उन्नीस सौ सड़सठ के अंदर इसका गठन किया गया था। नेक्स्ट, हमें अपने राजनीतिक लोकतंत्र को एक सामाजिक लोकतंत्र भी बनाना चाहिए, यह पंक्ति किसने कही थी? तो यह पंक्ति कही थी बी आर अंबेडकर ने। नेक्स्ट, मल्टी स्पोर्ट इवेंट का पिछला संस्करण 2018 में गोल्ड कोस्ट में आयोजित किया गया था और इसका अगला संस्करण 2022 में बर्मिंघम में आयोजित किया जाएगा। पहचाने की किन बहुखेल आयोजनों के बारे में बात की जा रही है? तो ये है राष्ट्रमंडल खेल 2018 में गोल्ड कोस्ट में हुए थे, 2022 में होंगे बर्मिंघम के अंदर, दोनों याद रखने हैं। नेक्स्ट, छठी शताब्दी ईसा पूर्व के निम्नलिखित में से कौन सा स्थान वर्तमान में भारत में स्थित नहीं है? तो यह तक्षशिला। नेक्स्ट, किसकी अर्थव्यवस्था की सभी फर्मों के शुद्ध मूल्य वर्धित और मूल्यह्रास का योग है? तो यह सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी। ठीक है, शुद्ध मूल्य वर्धित और मूल्यह्रास का योग को बोलते हैं सकल घरेलू उत्पाद। नेक्स्ट, कौन सा फाइलम प्लेटीहेलमिन्थस का उदाहरण है? तो यह है फीताकृमि। निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन पौधों में वृद्धि को रोकता है? तो यह है एब्सिसिक अम्ल। नेक्स्ट, निम्न में से कौन ए अकोशिक कोशा कोशारुकीय के अंतर्गत आता है? तो यह है कीड़े, मोलस्क और crustaceans. Next, British East India Company को किस वर्ष बंगाल के दीवान के रूप में नियुक्त किया गया था? तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को 1765 में बंगाल के दीवान के रूप में नियुक्त किया गया था।
नेक्स्ट, रॉबर्ट हुक को किसकी खोज के लिए जाना जाता है? तो इन्होंने कोशिका की खोज की थी। काफ़ी इजी क्वेश्चन है। नेक्स्ट, नर्मदा की सबसे लंबी सहायक नदी कौन सी है? तो यह है तावा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस नृत्य को द हार्वेस्ट डांस के नाम से भी जाना जाता है? तो यह है जवारा नृत्य। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस मिट्टी को आमतौर पर फेरलिटिक मिट्टी के रूप में वर्णित किया जाता है? तो यह है लेटराइट मर्दा। नेक्स्ट, 28 फरवरी उन्नीस सौ सत्तानवे को वित्त मंत्री कौन थे के द्वारा केंद्रीय बजट को ड्रीम बजट कहा गया क्योंकि कई आर्थिक सुधार किए गए थे। तो ये जो ड्रीम बजट था ये पेश किया गया था उन्नीस सौ सत्तानवे के अंदर पी चिदम्बरम के द्वारा, याद करना इसको भाई। नेक्स्ट, डेनमार्क जल डमरू मध्य आइसलैंड को किससे अलग करता है? तो डेनमार्क जल डमरू मध्य आइसलैंड को ग्रीनलैंड से यहाँ पर अलग करता है। नेक्स्ट, पोंगल का तीसरा दिन जिसको बोलते हैं मट्टू पोंगल, उस दिन किसकी पूजा की जाती है? तो बैल की पूजा होती है। पोंगल का तीसरा दिन मट्टू पोंगल और इस दिन बैल की पूजा होती है। नेक्स्ट, केवलादेव घाना राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो ये है राजस्थान के अंदर। नेक्स्ट, विश्व शौचालय दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 19 नवंबर को। नेक्स्ट, अजार्डिका इंडिका किसका सामान्य नाम है? तो ये है नीम का। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से भारत का सबसे बड़ा कॉफी उत्पादक राज्य कौन सा है? तो यह है कर्नाटक। नेक्स्ट, टेबल शुगर किसका रासायनिक नाम है? तो यह है सुक्रोज का। नेक्स्ट, एशिया में कितने देश हैं? तो एशिया के अंदर 48 देश हैं। नेक्स्ट आता है पंडवानी, एक प्रसिद्ध लोकगीत है जो खालिस्तान की वीरता का वर्णन करता है। तो ये महाभारत के जितने भी कैरेक्टर्स थे, पात्र थे, उनका वर्णन करता है पंडवानी। नेक्स्ट, बाजार पूंजीकरण के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा सार्वजनिक क्षेत्र का सबसे बड़ा बैंक है? तो यह है भारतीय स्टेट बैंक। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा स्मारक हमीदा बानो बेगम द्वारा बनाया गया था? तो ये था हुमायूं का मकबरा। नेक्स्ट, पायरोहीलियोमीटर क्या मापता है? तो ये मापता है सौर विकिरण। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा एंजाइम न्यूक्लिक एसिड को न्यूक्लियोटाइड में विभाजित करता है? तो ये होता है न्यूक्लियोलाइटिक एंजाइम। नेक्स्ट, जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? तो ये हुआ था अप्रैल तेरह उन्नीस सौ उन्नीस को। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस पर्वत, कौन से पर्वत को संयुक्त राज्य अमेरिका की सबसे ऊंची चोटी कहा जाता है? तो यह है डेनली। नेक्स्ट, पानीपत की पहली लड़ाई कब लड़ी गई थी? तो ये हुई थी पंद्रह छब्बीस में बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा भारत के साहित्य में सर्वोच्च साहित्यिक सम्मान पुरस्कार है? तो ये है ज्ञानपीठ पुरस्कार। नेक्स्ट, ओलंपिक खेलों में व्यक्तिगत पदक जीतने वाले पहली भारतीय महिला कौन थी? तो ये थी कर्णम मल्लेश्वरी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद भारतीय संविधान के संशोधनों से संबंधित है? तो ये है अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ। नेक्स्ट, भारतीय संविधान के विचार को सामने रखने वाला पहला व्यक्ति कौन था? तो ये था एम एन रॉय। नेक्स्ट, भारतीय संविधान को भारतीय संविधान की किस अनुसूची में नगर पालिकाओं की शक्तियां, अधिकार और जिम्मेदारियां शामिल हैं? तो ये है बारहवीं अनुसूची। नेक्स्ट, दिल्ली सल्तनत का दीवान ए वजीरात किसका विभाग था? तो ये था राजस्व और वित्त का विभाग। नेक्स्ट, आज़ाद हिंद फौज की स्थापना कब की गई थी? तो आज़ाद हिंद फौज की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ बयालीस के अंदर। नेक्स्ट, खिलजी वंश का संस्थापक कौन था? तो ये था जलालुद्दीन फिरोज खिलजी। नेक्स्ट, संविधान सभा की प्रक्रिया नियम समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो ये थे राजेंद्र प्रसाद। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा वेद सबसे पुराना है? तो ये है ऋग्वेद। ऋग्वेद सबसे पुराना है और इसके अंदर ऋचाओं का संग्रह दिया गया है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस क्रिकेटर ने टेस्ट क्रिकेट प्रारूप में करियर के सबसे अधिक कुल रन बनाए हैं? तो ये है Sachin Tendulkar. Next, tiger for dinners किसने लिखी है? तो लिखी थी रस्किन बॉन्ड ने। Very very important book, Ruskin Bond के सारी बुक्स इंपॉर्टेंट हैं। नेक्स्ट, भारत में कपास का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो ये है गुजरात। संतरे का पूछा जाए तो वह महाराष्ट्र। नेक्स्ट, अंगूर का पूछा जाए महाराष्ट्र। नेक्स्ट, एक परमवीर चक्र विजेता या उसके परिजनों को प्रति माह का मासिक मुआवजा मिलता है, तो मिलता है बीस हजार रुपये का। नेक्स्ट, कोंकणी, मणिपुरी, नेपाली को इकहत्तरवें संविधान संशोधन की खालिस्तान अनुसूची में भाषाओं के रूप में जोड़ा गया था, तो इनको जोड़ा गया था आठवीं अनुसूची में इकहत्तरवां संविधान संशोधन से। नेक्स्ट, अनुच्छेद एक सौ इकहत्तर के अनुसार किसी राज्य की विधान परिषद में सदस्यों की कुल संख्या किसी भी स्थिति में चालीस से कम नहीं हो सकती है। ये भी आपको याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट अनुच्छेद है। नेक्स्ट, बैरकपुर में अठारह सौ सत्तावन के महान विद्रोह के नेता कौन थे? तो ये थे Mangal Pandey. Next, accidental prime minister किसके द्वारा लिखी गई है? तो लिखी गई है संजय बारू। नेक्स्ट, फुतूहत ए फिरोज शाही किसकी आत्मकथा है? तो ये है फिरोज शाह तुगलक की। नेक्स्ट, अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस की स्थापना किसने की थी? तो ये की थी एन एम जोशी ने। खालिस्तान एशिया प्रशांत क्षेत्र में सबसे बड़ी घरेलू संचार प्रणाली है, तो ये है इनसेट। इनसेट एशिया प्रशांत क्षेत्र में सबसे बड़ी घरेलू संचार प्रणाली है। नेक्स्ट, अकबर के दरबार में वित्त सलाहकार कौन था? तो ये थे टोडरमल। नेक्स्ट, चंद्रगुप्त प्रथम का उत्तराधिकारी कौन था? तो ये थे समुद्रगुप्त।
नेक्स्ट, हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम कब पारित किया गया था? तो ये हुआ था 1856 के अंदर। नेक्स्ट, द थ्री मस्केटायर्स किसके द्वारा लिखी गई है? तो लिखी है अलेक्जेंडर डुमास ने। नेक्स्ट, एक कारखाने में रोजगार के लिए न्यूनतम आयु सीमा क्या है? तो यह है 14 वर्ष। नेक्स्ट, अनुच्छेद 170 के अनुसार प्रत्येक राज्य की विधानसभा में सीटों की संख्या किससे अधिक नहीं होनी चाहिए? तो ये है 500। अनुच्छेद 170 के अनुसार प्रत्येक राज्यों में विधानसभा में सीटों की संख्या 500 से अधिक नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट, नरेंद्र के नाम से किसे जाना जाता है? तो ये जाने जाते हैं स्वामी विवेकानंद। नेक्स्ट, भारत के किस राज्य में पहली कपास मिल अठारह सौ चौवन में स्थापित की गई थी? तो ये की गई थी बॉम्बे के अंदर। कब की गई थी? अठारह सौ चौवन के अंदर, बॉम्बे के अंदर। नेक्स्ट, जीडीपी डिफ्लेटर किसका अनुपात है? तो यह है नॉमिनल जीडीपी का और वास्तविक जीडीपी का, nominal to real GDP. Next, Bharat के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो यह है बिपिन रावत। नेक्स्ट, भारतीय संविधान की कौन सी अनुसूची भाषाओं से संबंधित है? तो यह है आठवीं अनुसूची। नेक्स्ट, प्रेसबायोपिया दोष को ठीक करने के लिए निम्नलिखित में से किस लेंस का उपयोग किया जाता है? तो ये होता है बाईफोकल लेंस। यह, इसका दूसरा नाम द्विआधारी लेंस भी हो सकता है। नेक्स्ट, संकटग्रस्त प्रजातियों की आईयूसीएन लाल सूची में आईयूसीएन का पूरा रूप क्या है? तो ये है International Union for Conservation of Nature, full form very very important. Next, शौचालय का डिजाइन जिसमें मानव मल को केंचुओं द्वारा उपचारित किया जाता है क्या कहलाता है? तो ये होता है वर्मी प्रसंस्करण शौचालय। नेक्स्ट, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत के महान्यायवादी से संबंधित है? तो यह है अनुच्छेद 76। नेक्स्ट, मुद्रास्फीति लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए आवश्यक नीतिगत ब्याज दर का निर्धारण कौन करता है? तो यह है मौद्रिक नीति समिति। नेक्स्ट, भारतीय खेल प्राधिकरण का मुख्यालय कहाँ पर है? तो ये है नई दिल्ली के अंदर। नेक्स्ट, किस शहर ने 2018 एशियाई खेलों की मेजबानी की थी? तो ये की थी जकार्ता पालम बैग। नेक्स्ट, एकाधिकार किस प्रकार की बाजार संरचना का विशेष मामला है? तो ये है अल्पाधिकार बाजार संरचना का एक विशेष मामला है एकाधिकार। नेक्स्ट, एशियाई विकास बैंक की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो ये हुई थी 1966 के अंदर। नेक्स्ट आता है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति के पद की अवधि से संबंधित है? तो ये है अनुच्छेद 56। नेक्स्ट, गोटीपुआ नृत्य किस राज्य का है? तो ये है उड़ीसा का।
नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी टीम आईसीसी अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप 2020 के सेमीफाइनल में नहीं पहुंची थी? तो ये है ऑस्ट्रेलिया। नेक्स्ट, किस शहर ने एफआईएच महिला विश्व कप 2018 की मेजबानी की? तो ये की थी लंदन ने। दोस्तों ये क्वेश्चंस आज तक पूछे जाते हैं, हालांकि उस टाइम के करंट के क्वेश्चन थे, लेकिन अब भी पूछता है इनको DSSSB। नेक्स्ट, कवि अकिक्तम जिन्हें सितंबर 2020 में ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया था किस भाषा से संबंधित है? तो ये है मलयालम भाषा से। नेक्स्ट, वंदे मातरम के लेखक कौन थे? तो ये थे बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन टाइडल प्रभाव दिखाएगा? तो ये दिखाएगा स्टार्च समाधान या स्टार्च सॉल्यूशन। टिंडल प्रभाव कौन दिखाएगा? Starch solution. अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 210, कौन सा महासागर दुनिया के पांच महासागरों में सबसे उथला है? तो ये है आर्कटिक महासागर। नेक्स्ट, लोक नृत्य मारूनी खालिस्तान के दौरान किया जाता है? तो किया जाता है शादियों के दौरान। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 212, बेबी डायपर में आमतौर पर इसके सुपर शोषक गुणों के लिए उपयोग किया जाने वाला रसायन कौन सा है? तो ये है सोडियम पॉलीएक्रिलेट। बेबी डायपर के अंदर कौन सा रसायन यूज किया जाता है? Sodium polyacrylate. नेक्स्ट, देवनाम प्रियदर्शी के नाम से किसे जाना जाता है? तो ये जाने जाते हैं अशोक मौर्य। नेक्स्ट, राष्ट्रमंडल खेलों 2018 में जीते गए स्वर्ण पदकों की संख्या के मामले में भारत का स्थान कौन सा था? तो ये था तीसरा। नेक्स्ट, कौन ओलंपिक में भारत का पहला व्यक्तिगत स्वर्ण पदक विजेता है? तो ये है अभिनव बिंद्रा। नेक्स्ट, उत्तरायण पर्व किस महीने में मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है जनवरी के महीने में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 217, किसकी स्थापना 1935 के 1935 में हिल्टन यंग कमीशन की सिफारिश पर की गई थी? तो भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना 1935 में हिल्टन यंग कमीशन की सिफारिश पर की गई थी। अगला क्वेश्चन है, ऑल इंग्लैंड बैडमिंटन चैंपियनशिप जीतने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो ये थे प्रकाश पादुकोण। नेक्स्ट, लोकगीत सोहर आमतौर पर किसके दौरान गाया जाता है? तो संतान के जन्म के दौरान लोकगीत सोहर गाया जाता है। नेक्स्ट, शेर ए कश्मीर के नाम से किसे जाना जाता है? तो शेख अब्दुल्ला को शेर ए कश्मीर के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट, बंगाल के विभाजन की घोषणा किस वर्ष में की गई थी? तो की गई थी, एग्जैक्ट डेट आपको याद रखनी है, 19 जुलाई 1905। नेक्स्ट, अंतर्राष्ट्रीय परमाणु एजेंसी का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो यह है Vienna. Next, lone fox dancing के लेखक कौन है? तो ये हैं रस्किन बॉन्ड। रस्किन बॉन्ड की बुक्स जितनी भी हैं सारी इंपॉर्टेंट हैं। नेक्स्ट, कौन प्रीमियर बैडमिंटन लीग का पहला विजेता था? तो ये था Hyderabad hot shots. Next question number 225, Deccani Khalistan में एक लोकप्रिय कला रूप है, तो ये है गोवा का। Next, citizen Delhi my times my life पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये है शीला दीक्षित। नेक्स्ट, थर्मोडायनेमिक तापमान की SI इकाई क्या है? तो ये है kelvin. Next question, question number 228, किसको अमित्रघात के नाम से भी जाना जाता है? तो ये जाने जाते हैं Bindusara Maurya. We are displaced किसके द्वारा लिखी गई है? तो लिखी गई है मलाला यूसुफ जई के द्वारा। नेक्स्ट, साइमन कमीशन की नियुक्ति ब्रिटिश कंजर्वेटिव सरकार द्वारा स्टैनली बाल्ड-, बाल्डविन के अधीन कब की गई थी? तो ये की गई थी 8 नवंबर 1927 को। नेक्स्ट, प्रूसिक अम्ल या एसिड का रासायनिक नाम क्या है? तो ये है हाइड्रोजन साइनाइड। नेक्स्ट, फांगफुई किस राज्य की सबसे ऊंची चोटी है? तो ये है मिजोरम की। नेक्स्ट, उन्नीस सौ उनहत्तर में भारतीय सरकार ने कितने प्रमुख बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया था? तो ये किया था 14 बैंकों का। कब किया था? उन्नीस सौ उनहत्तर के अंदर। नेक्स्ट, हीराकुंड बांध किस नदी पर स्थित है? तो ये है महानदी पर। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा शहर ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों 2024 की मेजबानी करने जा रहा है? तो ये है पेरिस। नेक्स्ट, किस महासागर को दक्षिणी महासागर के रूप में भी जाना जाता है? तो ये है अंटार्कटिक महासागर। नेक्स्ट, जीन हेनरी डुनांट खालिस्तान के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित होने वाले पहले व्यक्ति थे। तो इनको शांति में नोबेल पुरस्कार मिला था और ये ऐसे करने वाले पहले व्यक्ति थे जीन हेनरी डुनेंट। नेक्स्ट, 16 अगस्त 1946 को किस राजनीतिक दल ने प्रत्यक्ष कार्य योजना अभियान शुरू किया था? तो ये थी हिंदू महासभा। नेक्स्ट, किस भारतीय नेता ने द इकोनॉमिक हिस्ट्री पुस्तक लिखी है? तो लिखी है आर सी दत्ता ने। नेक्स्ट, किस दिल्ली सल्तनत के शासक ने चांदी का सिक्का टका और तांबे का सिक्का जता चलाया था? तो ये चलाया था शमशुद्दीन इल्तुतमिश ने। नेक्स्ट, मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी कौन सी है? तो यह जांघ की हड्डी। नेक्स्ट, इंटरनेट पर सबसे पहले कौन सा भारतीय समाचार पत्र उपलब्ध हुआ था? तो ये था द हिंदू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीओडी का पूर्ण रूप क्या है? तो बीओडी की फुल फॉर्म होती है बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड। ऑर्गेनिक है यहाँ पर, ऑक्सीजन आप कर लेना। नेक्स्ट, संविधान सभा द्वारा किस वर्ष राष्ट्रीय गान को अपनाया गया था? तो संविधान सभा द्वारा 1950 में राष्ट्रीय गान को अपनाया गया था। अगला, अगला सवाल है 245, कृत्रिम वर्षा के लिए किस रसायन का प्रयोग किया जाता है? तो किया जाता है सिल्वर आयोडाइड का। नेक्स्ट, धुआंधार जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो यह है नर्मदा नदी पर। नेक्स्ट, टिटनेस रोग मानव शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? तो यह करता है नर्वस सिस्टम, तंत्रिका प्रणाली को। नेक्स्ट, ओजोन परत वायुमंडल की किस परत में पाई जाती है? तो पाई जाती है स्ट्रेटोस्फीयर के अंदर। नेक्स्ट, पारिस्थितिक तंत्र शब्द सबसे पहले किस वैज्ञानिक द्वारा गढ़ा गया था? तो गढ़ा गया था तांसले के द्वारा। नेक्स्ट, बारदोली सत्याग्रह के प्रमुख नेता कौन थे? तो ये थे वल्लभ भाई पटेल। नेक्स्ट, सार्क दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संघ का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो यह है काठमांडू, नेपाल के अंदर। नेक्स्ट, तलछटी चट्टान का उदाहरण क्या है? तो यह है कोयला। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दो सौ तिरपन, बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा भारत का राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम किस भाषा में लिखा गया था? तो लिखा गया था बंगाली भाषा के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दो सौ चौवन, किस प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी को लोकमान्य के नाम से भी जाना जाता है? तो ये है बाल गंगाधर तिलक। नेक्स्ट, जात्रा और बोल किस राज्य के प्रसिद्ध लोक नृत्य हैं? तो ये हैं छत्तीसगढ़ के। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दो सौ छप्पन, संघीय जांच ब्यूरो एफबीआई किस देश की खुफिया एजेंसी है? तो यह है संयुक्त राज्य अमेरिका की। नेक्स्ट, त्रावणकोर कप निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? तो यह है टेबल टेनिस से। नेक्स्ट, किस वर्ष गांधी जी ने एक साप्ताहिक पत्र यंग इंडिया शुरू किया था? तो ये किया था उन्नीस सौ उन्नीस के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दो सौ उनसठ, किस ग्रह में चमकीले संकेंद्रित वलय हैं जो उस ग्रह के चारों ओर घूमते हैं? तो ये होते हैं शनि ग्रह के अंदर। नेक्स्ट, डेढ़ सौ रणजी ट्रॉफी मैचों में खेलने वाले पहले भारतीय क्रिकेटर कौन है? तो ये हैं वसीम जाफर। नेक्स्ट, भारत की संघ कार्यकारिणी का प्रमुख कौन होता है? तो ये होते हैं राष्ट्रपति। नेक्स्ट, भगत सिंह निम्नलिखित में से किस संगठन से जुड़े थे? तो ये जुड़े थे हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी से। नेक्स्ट, किस प्रख्यात संवैधानिक विशेषज्ञ ने प्रस्तावना को संविधान का पहचान पत्र कहा है? तो ये थे एन ए पालकी वाला। नेक्स्ट, संविधान उपचार के अधिकार के लिए संविधान की आत्मा शब्द किसने गढ़ा था? जो है अनुच्छेद बत्तीस। तो ये गढ़ा था डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने। नेक्स्ट, उत्तर मेरूर शिलालेख किस दक्षिण भारतीय राजवंश से संबंधित है? तो ये है चोल वंश से। नेक्स्ट, सुकन्या समृद्धि योजना में खाता खोलने के लिए बालिका की अधिकतम आयु क्या होती है? तो ये होती है अठारह वर्ष। नेक्स्ट, नुआखाई उत्सव मुख्यतः किस राज्य में मनाया जाता है? तो मनाया जाता है उड़ीसा के अंदर। नेक्स्ट आता है आपका क्वेश्चन नंबर दो सौ अड़सठ, अखिल भारतीय महिला हॉकी संघ हॉकी महासंघ का गठन किस वर्ष किया गया था? तो इसका गठन हुआ था उन्नीस सौ के अंदर। अखिल भारतीय महिला हॉकी महासंघ का गठन उन्नीस सौ सैंतालीस में किया गया था। नेक्स्ट, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद हिंदी भाषा के प्रसार को बढ़ावा देने और इसे अभिव्यक्ति के माध्यम, माध्यम के रूप में विकसित करने की अनुमति देता है? तो यह है अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन। नेक्स्ट, भारत का कौन सा बैंक देश में सर्वोच्च मौद्रिक और बैंकिंग प्राधिकरण है? तो यह है भारतीय रिजर्व बैंक। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में चुनाव आयोग का उल्लेख किया गया है? तो ये किया गया है अनुच्छेद तीन सौ चौबीस के अंदर। नेक्स्ट, किस भारतीय स्वतंत्रता सेनानी को दो आजीवन कारावास की सजा सुनाई गई थी? तो ये थे Vinayak Damodar Savarkar, V D Savarkar. Next, संविधान सभा में मौलिक अधिकारों, अल्पसंख्यकों और जनजातीय और बहिष्कृत क्षेत्रों पर सलाहकार समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो ये थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। नेक्स्ट, जैलपला दर्रा निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो यह है सिक्किम के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस हर साल कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है अट्ठारह मई को। नेक्स्ट, हीराकुंड नदी घाटी परियोजना निम्नलिखित में से किस राज्य में है? तो यह है झारखंड के अंदर। नेक्स्ट, भारत के संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी शब्द किस वर्ष जोड़ा गया था? तो ये जोड़ा गया था उन्नीस सौ सतहत्तर के अंदर। नेक्स्ट, भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद यह प्रदान करता है, यह बताता है कि सर्वोच्च न्यायालय द्वारा घोषित कोई भी कानून भारत के क्षेत्र के सभी न्यायालयों पर बाध्यकारी होगा? तो यह है अनुच्छेद एक सौ इकतालीस। नेक्स्ट, केरल संस्कृति के संदर्भ में कुथम्बलम नामक स्थापत्य का संबंध किससे है? तो इसका संबंध है नाट्य प्रदर्शन से। नेक्स्ट, एडीबी एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय कहाँ पर है? तो इसका मुख्यालय है फिलीपींस के अंदर। नेक्स्ट, भारत में रक्षा अधिग्रहण परिषद के अध्यक्ष कौन होते हैं? तो ये हैं रक्षा मंत्री। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस खेल, खेल में खिलाड़ी अचंता शरत कमल भारत का प्रतिनिधित्व करती हैं? तो ये करती हैं टेबल टेनिस के अंदर। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस राज्य के साथ चाक्यार कोथू नामक रंगमंच पारंपरिक रूप से जुड़ा हुआ है? तो ये जुड़ा हुआ है केरल राज्य से। Next, Subansiri lower hydro electric project Assam और किसकी सीमा पर स्थित है? तो Subansiri lower hydro electric project Assam और अरुणाचल प्रदेश की सीमा पर स्थित है। नेक्स्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर दो सौ पिचासी। निम्नलिखित में से किस शहर में भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण टी आर ए आई का प्रधान कार्यालय है? तो ये है नई दिल्ली के अंदर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर दो सौ छियासी।
निम्न में से कौन वुड डिस्पैच जो कि आया था अठारह सौ चौवन के अंदर का विषय था? तो ये था शैक्षिक सुधार। नेक्स्ट, अंतर्राष्ट्रीय खेल आयोजनों में सुनील छेत्री भारत के लिए खेलते हैं, तो ये खेलते हैं फुटबॉल के लिए, फुटबॉल प्लेयर हैं ये सुनील छेत्री। दोस्तों players and their related sports का वीडियो भी हमने अपलोड कर रखा है, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रहेगा, उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में लगा दूंगा। नेक्स्ट, रानी झांसी समुद्री राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो यह है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के अंदर। नेक्स्ट, वर्ष अठारह सौ इक्यासी में केसरी नामक समाचार पत्र की स्थापना किसने की थी? तो की थी बाल गंगाधर तिलक ने। नेक्स्ट, राजस्थान में जवाई नामक नदी किसकी सहायक नदी है? तो यह है लूनी नदी की। नेक्स्ट, जिस दर पर भारतीय रिजर्व बैंक किसी भी तरह की कमी की उपस्थिति में वाणिज्य बैंकों को अल्पकालीन उधार धन दे, उधार धन देता है उसे कहा जाता है, तो इसको कहा जाता है रेपो दर। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस पर्वत श्रृंखला में कालूमर चोटी का उच्चतम बिंदु है? तो यह है विंध्य श्रृंखला का, विंध्य श्रृंखला का उच्चतम बिंदु है कालूमर चोटी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दो सौ तिरानवे, पारंपरिक रूप से रसिया नामक नृत्य शैली का संबंध निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से है? तो इसका संबंध है ब्रज क्षेत्र से। निम्नलिखित में से किसने भारत में चिश्ती सिलसिला नामक सूफी आदेश की शुरुआत की थी? तो ये की थी ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने। नेक्स्ट, टूसू गीत निम्नलिखित में से किस समुदाय से संबंधित है? तो यह है संथाल समुदाय से। नेक्स्ट, फीफा विश्व कप 2022 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो ये करेगा कतर। नेक्स्ट, मुंद्रा बंदरगाह किस राज्य में स्थित है? तो यह है गुजरात के अंदर। नेक्स्ट, नरसिम्हन समिति उन्नीस सौ अट्ठानवे ने निम्नलिखित में से किस विषय पर अपनी सिफारिशें प्रस्तुत की थी? तो इन्होंने अपनी सिफारिशें प्रस्तुत की थी बैंकिंग क्षेत्र के अंदर। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा राजवंश कालान कालक्रम के अनुसार भारत में सबसे पहले शासन करने वाला था? तो ये था हर्यक राजवंश। नेक्स्ट, पोलो में एक तरफ से कितने खिलाड़ी मैदान पर खेलते हैं? तो ये खेलते हैं चार। नेक्स्ट, राज्यों की परिषद में राज्यों और केंद्रशासित प्रदेशों के प्रतिनिधियों की संख्या की ऊपरी सीमा क्या है? तो ये है दो सौ अड़तीस। नेक्स्ट, किस तत्व में ट्रिटियम नामक रेडियोधर्मी समस्थानिक होता है? तो ये होता है हाइड्रोजन के अंदर। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसे तथागत के नाम से भी जाना जाता है? तो गौतम बुद्ध को तथागत के नाम से भी जाना जाता है, याद रखिएगा, very very important question. Next, निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रीय गंगा परिषद का अध्यक्ष है? तो ये है भारत के प्रधानमंत्री। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले महासचिव थे? तो ये थे ए ओ ह्यूम। नेक्स्ट, मुगल संस्कृति के संदर्भ में थुलुथ एक प्रकार का क्या था? तो ये थी पांडुलिपि।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 307, India empire and first world war culture writings images and songs नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये लिखी गई है शांतनु दास के द्वारा। नेक्स्ट, चरकुला नामक लोक नृत्य का पारंपरिक रूप कहाँ पर, अ, मनाया जाता है या अभ्यास किया जाता है? तो ये किया जाता है उत्तर प्रदेश के अंदर। नेक्स्ट, अगरकर अनुसंधान संस्थान महाराष्ट्र के निम्नलिखित में से किस शहर में स्थित है? तो यह है पुणे के अंदर। नेक्स्ट, भारत की रक्षा संपत्तियों के संदर्भ में तेजस क्या है? तो यह है हल्का लड़ाकू विमान। नेक्स्ट, ताम्रलिप्ति नामक प्राचीन बंदरगाह वर्तमान समय में किस राज्य में स्थित है? तो यह है पश्चिम बंगाल के अंदर। नेक्स्ट, फुटबॉल में 2022 एएफसी महिला एशियाई कप की मेजबानी किसके द्वारा की जाएगी? तो ये करेगा हमारा प्यारा भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 313, जीव विज्ञान की निम्नलिखित में से कौन सी शाखा मुख्य रूप से कोशिकाओं का अध्ययन करती है? तो ये करती है कोशिका विज्ञान। नेक्स्ट, वर्धा नदी का उद्गम निम्नलिखित में से किस पर्वत श्रृंखला से होता है? तो वर्धा नदी का जो उद्गम स्थल है वो है विंध्य श्रृंखला से। नेक्स्ट, रसलून बाई निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में योगदान के लिए आभारी हैं या जानी जाती हैं? तो ये जानी जाती हैं ठुमरी क्षेत्र के अंदर। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस राज्य में दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी स्थित है? तो ये है केरल के अंदर। और दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है उस आंसर आपको हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। निम्नलिखित में से कौन संयुक्त राष्ट्र के वर्तमान महासचिव से पहले थे? तो ये थे बान की मून जो कोरिया से थे, अब हैं एंटोनियो गुटेरिस। इस टाइप से क्वेश्चन बन सकता है दोबारा। नेक्स्ट, कर्नाटक में श्रवणबेलगोला में एक विश्व प्रसिद्ध मंदिर जुड़ा हुआ है, तो यह है जैन धर्म से जुड़ा हुआ है कर्नाटक के जो श्रवणबेलगोला के अंदर मंदिर है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस राज्य के मछुआरे चैती घोड़ा नाटा नाम नामक त्योहार मनाते हैं? तो मनाते हैं उड़ीसा राज्य के मछुआरे चैती घोड़ा नाटा नामक त्योहार मनाते हैं। नेक्स्ट, चाबहार बंदरगाह निम्नलिखित में से किस देश में स्थित है? तो यह है ईरान के अंदर। नेक्स्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 321, निम्नलिखित में से किस शहर में भारतीय विषाणु विज्ञान संस्थान स्थित है? तो यह है पुणे के अंदर। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन वसा में घुलनशील विटामिन है? तो यह है रेटिनोल। और सारे, सारे आपको याद रखने ए डी ई के, ये वसा में घुलनशील हैं, इनको छोड़ के सारे वाटर सोल्यूबल यानी कि पानी में घुलनशील हैं। ए डी ई के याद रखिएगा आप, वसा में घुलनशील हैं, इनके अलावा सारे पानी में घुलनशील हैं। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य है पारंपरिक रूप से दलखाई नामक अनुष्ठान लोक नृत्य से जुड़ा हुआ है? तो यह है उड़ीसा। नेक्स्ट, नीति आयोग का गठन निम्नलिखित में से किस वर्ष में किया गया था? तो यह किया गया था 2015 के अंदर। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा शहर वैगाई नदी बेसिन पर स्थित है? तो यह है मदुरई। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस राज्य में माइंद्रोलिंग मठ स्थित है? तो यह उत्तराखंड के अंदर। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है, स्टार मार्क कर देता हूं मैं इसको। माइंद्रोलिंग मठ कहां पर है? उत्तराखंड के अंदर।
नेक्स्ट, वर्गीकरण संबंधी अध्ययनों के संदर्भ में उच्चतम श्रेणी को कहा जाता है, तो यह है जगत यानी किंगडम। नेक्स्ट, वंदना कटारिया एक पेशावर अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी हैं, तो यह है हॉकी की। Next, annals and antiquities of Rajasthan नामक कृति के लेखक कौन थे? तो ये थे James Tod. Next question number 330, प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी, जिसे 2015 में पेश किया गया था, का उद्देश्य शहरी भारत के सभी पात्र लाभार्थियों को पक्का घर उपलब्ध कराना है। तो ये कब तक कराएगी? 2022 तक इनका लक्ष्य है ये। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस राज्य में नरवर नामक ऐतिहासिक नगर स्थित है? तो ये है मध्य प्रदेश के अंदर। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन मानव आंख में पुतली का कार्य करता है? पुतली का कार्य है तो मानव आंख के अंदर पुतली का कार्य होता है, यह आंख में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करती है। नेक्स्ट, खिलाड़ी रानी रामपाल एक पेशेवर अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी हैं, तो यह है हॉकी की। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 334, निम्नलिखित में से किस राज्य से जननी झूमर नामक लोक नृत्य पारंपरिक रूप से जुड़ा हुआ है? तो यह है झारखंड का। नेक्स्ट, वीर सावरकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा स्थित है, तो यह है अंडमान व निकोबार द्वीप समूह के अंदर। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन स्वतंत्र भारत के पहले श्रम मंत्री थे? तो ये थे जगजीवन राम। नेक्स्ट, संविधान प्रथम संशोधन अधिनियम 1951 के माध्यम से भारत के संविधान में कौन सी अनुसूची जोड़ी गई थी? तो ये थी अनुसूची 9। अनुसूची 9 संविधान संशोधन अधिनियम 1951 के माध्यम से संविधान के अंदर जोड़ी गई थी। Next very very important question, ISRO ने एक ह्यूमनॉइड विकसित किया है जिसे मानव अंतरिक्ष यान से पहले मानव रहित गगनयान अंतरिक्ष यान में भेजा जाना है। ह्यूमनॉइड का नाम क्या है? तो यह है व्योम मित्र। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश का कौन सा जिला राजस्थान और उत्तर प्रदेश के साथ सीमा साझा करता है? तो यह है मुरैना। मुरैना जो जिला है मध्य प्रदेश के अंदर, यह राजस्थान और उत्तर प्रदेश के साथ सीमा साझा करता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस शहर में इत्माद उद दौला का मकबरा स्थित है? तो यह है आगरा का, आगरा के अंदर। नेक्स्ट, यूरोप की सबसे ऊंची चोटी किस देश में स्थित है? तो यह है रूस के अंदर, और यूरोप की सबसे ऊंची चोटी है माउंट एल्ब्रस। नेक्स्ट, तमिलनाडु में नवेली खदानों का मुख्य रूप से खालिस्तान कोयले के लिए खनन किया जाता है, तो यह है लिग्नाइट कोयले। तमिलनाडु के अंदर जो नवेली खदान है वहाँ पर लिग्नाइट कोयले का खनन किया जाता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा आंदोलन नील बागान में तीन खतिया प्रणाली के खिलाफ था? तो ये था चंपारण सत्याग्रह। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस स्थल पर एक चट्टान से निकलते हुए हाथी का प्रतिनिधित्व देखा जाता है? तो यह है धौली नामक स्थल।
ठीक है, नेक्स्ट, खजुराहो के अधिकांश मंदिरों का निर्माण किस वंश के संरक्षण में हुआ था? तो ये हुआ था चंदेल राजवंश के संरक्षण में। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा समूह पारंपरिक रूप से बाराव नामक नृत्य शैली से जुड़ा हुआ है? तो यह है ओराव समूह, जो कि बाराव नामक नृत्य शैली से जुड़ा हुआ है। काफी टिपिकल क्वेश्चन है कुछ। एक अर्थव्यवस्था में निर्यात पर आयात की अधिकता कहलाती है, तो ये होता है चालू खाता का, चालू खाता घाटा। नेक्स्ट, भारत में प्रतिवर्ष राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है, तो मनाया जाता है उनतीस अगस्त को। नेक्स्ट, सोरहाई पेंटिंग नामक लोक चित्र किन राज्यों से संबंधित है? तो यह है झारखंड से। नेक्स्ट, संविधान छियासीवां संविधान संशोधन अधिनियम 2002 द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद भारत के संविधान में डाला गया था? तो यह था अनुच्छेद 21 ए। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन निकोटिनिक एसिड के रूप में भी जाना जाता है? तो ये होता है vitamin B three. Vitamin B three को निकोटिन, निकोटिनिक एसिड के रूप में भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीन सौ बावन, भारत में मंत्रिपरिषद का अध्यक्ष कौन होता है? तो ये होते हैं भारत के प्रधानमंत्री। नेक्स्ट, किस राज्य में राज्यसभा में सबसे अधिक प्रतिनिधि हैं? तो ये है उत्तर प्रदेश के अंदर। नेक्स्ट, विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो ये है नील नदी। नेक्स्ट, भारत में संघीय व्यवस्था किस देश के मॉडल पर आधारित है? तो ये है कनाडा देश के। नेक्स्ट, कंप्यूटर का आविष्कारक कौन है? तो ये है चार्ल्स बैबेज। नेक्स्ट, अंतिम मुगल सम्राट कौन था? तो ये थे बहादुर शाह जफर। नेक्स्ट, मानव अधिकार दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? 10 दिसंबर को मानव अधिकार दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? तो एनी बेसेंट थी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष। नेक्स्ट, एक भारी नाभिक के दो हल्के नाभिकों में टूटने की प्रक्रिया कहलाती है, तो इस प्रक्रिया को बोलते हैं परमाणु विखंडन। नेक्स्ट, अक्टूबर 2020 तक भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो के अध्यक्ष कौन है? तो ये है डॉक्टर के सिवन, अब भी यही है। नेक्स्ट, ऑन्कोलॉजी किस रोग का अध्ययन है? तो ये है कैंसर। नेक्स्ट, एलईडी का अर्थ क्या है? पूर्ण रूप आपको बताना है, लाइट एमिटिंग डायोड। नेक्स्ट, विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ की स्थापना कब हुई थी? तो विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ की स्थापना 1948 के अंदर हुई थी। नेक्स्ट, भारत का पहला सुपर कंप्यूटर कौन सा है? तो परम 8000 भारत का पहला सुपर कंप्यूटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 366, साइना नेहवाल किस खेल से संबंधित हैं? तो ये है बैडमिंटन प्लेयर। नेक्स्ट, हमारे सौरमंडल में ग्रहों की संख्या कितनी है? तो 8 ग्रह हैं सौरमंडल के अंदर। नेक्स्ट, क्षय रोग किसके कारण होता है? तो ये होता है जीवाणुओं के कारण। नेक्स्ट, अष्टप्रधान का संबंध किस साम्राज्य से है? तो इसका संबंध है मराठा साम्राज्य से। नेक्स्ट, लोकटक झील कहाँ पर स्थित है? तो ये है मणिपुर के अंदर। Very very important question. Next, Bharat में आईटी अधिनियम किस वर्ष लागू हुआ था? तो भारत के अंदर आईटी अधिनियम लागू हुआ था 2000 के अंदर। नेक्स्ट, भारत की अर्थव्यवस्था में कौन सा क्षेत्र सबसे अधिक आय में योगदान देता है? तो यह है इंडस्ट्रीज। ठीक है। नेक्स्ट, भारत का पहला वायसराय कौन था? तो ये थे Lord Canning. Next, vitamin B twelve का रासायनिक नाम क्या है? तो इसका रासायनिक नाम होता है साइनोकोबालामाइन। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 375, देश के दुनिया के किस देश में सबसे ज़्यादा रोबोट काम कर रहे हैं? तो ये कर रहे हैं जापान के अंदर। नेक्स्ट, रेडक्लिफ रेखा किन दो देशों के बीच सीमा निर्धारित करती है? तो ये करती है भारत और पाकिस्तान के बीच। नेक्स्ट, रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन डीआरडीओ की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो उन्नीस सौ अट्ठावन के अंदर रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन की स्थापना हुई थी। नेक्स्ट, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज किस स्थान पर स्थित है? तो यह है मुंबई के अंदर। नेक्स्ट, सामान्य तौर पर सामान्य ताप पर कौन सा तत्व द्रव है? तो यह है पारा। पारा सामान्य ताप पर द्रव होता है। नेक्स्ट, डिस्कवरी ऑफ इंडिया किसने लिखी थी? तो ये लिखी थी जवाहरलाल नेहरू ने। नेक्स्ट, सौर भट्टियों में किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है? तो सौर भट्टियों के अंदर अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट, भारत का उपग्रह प्रक्षेपण पैड किस स्थान पर स्थित है? तो यह है श्रीहरिकोटा से, जहां से उपग्रह लॉन्च किए जाते हैं। नेक्स्ट, भारत का सबसे लंबा बांध कौन सा है? हीराकुंड बांध, जो कि महानदी पर स्थित है उड़ीसा के अंदर। नेक्स्ट, बंगाल में ईस्ट इंडिया कंपनी का पहला कारखाना नदी के तट पर स्थापित किया गया था। तो बंगाल के अंदर ईस्ट इंडिया कंपनी का पहला कारखाना हुगली नदी के तट पर स्थापित किया गया था। नेक्स्ट, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्य विधानमंडल के संदर्भ में धन विधेयकों की परिभाषा प्रदान करता है? तो यह है अनुच्छेद 199। नेक्स्ट, दार्जिलिंग हिमालयन रेलवे जो यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल है को किस नाम से जाना जाता है? तो इसको जाना जाता है टॉय ट्रेन के नाम से। नेक्स्ट, राजाजी राष्ट्रीय उद्यान और नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो यह है उत्तराखंड के अंदर। अगला सवाल है, टीपू सुल्तान किस वर्ष मैसूर का शासक बना था? तो ये बना था 1782 के अंदर। टीपू सुल्तान 1782 के अंदर मैसूर का शासक बना था। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट, माइकियस दुनिया का पहला क्वांटम संचार उपग्रह है जिसे द्वारा प्रक्षेपित किया गया। तो इसको प्रक्षेपित किया गया था चीन के द्वारा और ये दुनिया का पहला क्वांटम संचार उपग्रह है। नेक्स्ट, भारत सरकार हर साल राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस कब मनाती है? तो भारत सरकार 29 जून को हर साल राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस मनाती है। नेक्स्ट, चंद्रताल एक जो रामसर वेटलैंड है कहाँ पर स्थित है? तो ये है हिमाचल प्रदेश के अंदर। चंद्रताल एक रामसर साइट है हिमाचल प्रदेश के अंदर। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा जलप्रपात झारखंड में स्थित है? तो ये है हुंडरू और दसम जलप्रपात। आपसे इस टाइप से बन सकता है क्वेश्चन, हुंडरू और दसम जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? तो यह है झारखंड के अंदर। नेक्स्ट, किस खनिज को प्लम्बेगो के नाम से भी जाना जाता है? तो ये कहा जाता है सीसा, लेड को। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा त्यौहार गारो जनजाति का है? तो यह है वांगला महोत्सव, यह गारो जनजाति के द्वारा मनाया जाता है। नेक्स्ट, कलकत्ता विश्वविद्यालय की समस्याओं के अध्ययन और रिपोर्ट के लिए सैडलर आयोग की नियुक्ति किस वर्ष की गई थी? तो सैडलर आयोग की नियुक्ति की गई थी 1917 के अंदर। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा पर्वत तब अस्तित्व में आता है जब बड़े क्षेत्र टूट जाते हैं और लंबवत रूप से विस्थापित हो जाते हैं? तो ये बनते हैं ब्लॉक पर्वत। नेक्स्ट, अस्थि मृदुता हड्डियों के मुलायम होने को संदर्भित करता है जो अक्सर गंभीर कमी के कारण होता है। तो ये होता है विटामिन डी के कमी के कारण। इंग्लिश में इसको बोलते हैं ऑस्टियोमैलेशिया। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं क्वेश्चन नंबर तीन सौ अट्ठानवे। निम्न में से कौन सा फैराजी आंदोलन का नेता था? तो ये था हाजी शरीयतुल्लाह। नेक्स्ट, सारनाथ में महात्मा बुद्ध के प्रथम उपदेश को क्या कहा गया था? तो ये कहा गया था धर्म चक्र प्रवर्तन। नेक्स्ट, फीफा महिला विश्व कप 2023 की मेजबानी के लिए निम्नलिखित में से किस देश का चयन किया गया है? तो फीफा महिला विश्व कप 2023 होगा आपका ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के अंदर। नेक्स्ट, संविधान सभा की मसौदा समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो ये थे doctor Bhimrao Ambedkar. Next question number 402, निजी ऑपरेटरों द्वारा संचालित भारत की पहली ट्रेन कौन सी है? तो यह है तेजस एक्सप्रेस। नेक्स्ट, भारत का पहला प्लाज्मा बैंक कहाँ स्थापित किया गया? तो भारत का पहला प्लाज्मा बैंक स्थापित किया गया दिल्ली के अंदर। नेक्स्ट, मौलिक अधिकारों के किस अनुच्छेद द्वारा हमारे हमारे संविधान में अस्पृश्यता को समाप्त कर दिया गया था? तो ये था अनुच्छेद 17। नेक्स्ट, भारतीय खेल प्राधिकरण भारत का सर्वोच्च राष्ट्रीय खेल निकाय है। यह भारत सरकार के युवा मामले और खेल मंत्रालय द्वारा किस वर्ष स्थापित किया गया था? तो इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ चौरासी के अंदर। मुख्यालय हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। नेक्स्ट, भारत सरकार द्वारा पर्यावरण और वन मंत्रालय के तहत एक वैधानिक निकाय के रूप में भारतीय केंद्रीय चिड़ियाघर प्राधिकरण की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो उन्नीस सौ बानवे के अंदर भारतीय केंद्रीय चिड़ियाघर प्राधिकरण की स्थापना हुई थी। गैम्बिट बिशप चेकमेट किस खेल से जुड़ा हुआ है? तो ये जुड़े हुए हैं शतरंज से। नेक्स्ट, दल बदल विरोधी विधेयक पारित होने पर भारत के राष्ट्रपति कौन थे? जब दल बदल विरोधी विधेयक पारित हुआ तो उस समय भारत के राष्ट्रपति कौन थे? तो ये थे ज्ञानी जैल सिंह। नेक्स्ट, संविधान के कामकाज की समीक्षा के लिए राष्ट्रीय आयोग की स्थापना कब की गई थी? तो इसकी स्थापना हुई थी 22 फरवरी 2000 को। नेक्स्ट, अपूर्वी चंदेला एक पेशेवर भारतीय खिलाड़ी हैं, तो ये है शूटिंग की।
नेक्स्ट, कौन सा ग्रह सूर्य के सबसे निकट का ग्रह है? तो यह है बुध ग्रह। नेक्स्ट, समुद्रगुप्त का ऐरण अभिलेख किस राज्य से प्राप्त हुआ था? तो ये हुआ था मध्य प्रदेश राज्य से। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस अधिनियम ने पहली बार भारतीय केंद्रीय विधान परिषद में प्रतिनिधित्व पेश किया था? तो ये था चार्टर अधिनियम अठारह सौ तिरपन। नेक्स्ट, चिंडविन नदी किस देश में है? तो ये है म्यांमार के अंदर। चिंडविन नदी कहाँ पर है? म्यांमार के अंदर। नेक्स्ट, सैडलर आयोग 1917 का संबंध किससे था? तो इसका संबंध था विश्वविद्यालय शिक्षा की समस्याओं का अध्ययन और रिपोर्ट से। सैडलर आयोग 1917 का संबंध था विश्वविद्यालय शिक्षाओं की समस्याओं का अध्ययन और उसकी रिपोर्ट प्रस्तुत करना। नेक्स्ट, मोढेरा का सूर्य मंदिर किस राज्य में स्थित है? तो यह है गुजरात के अंदर। नेक्स्ट, अक्टूबर अठारह सौ अट्ठावन में बहादुर शाह जफर और उनकी पत्नी बेगम जीनत महल को जेल भेजा गया था। तो इनको रंगून जेल के अंदर भेजा गया था बहादुर शाह जफर और उनकी पत्नी बेगम जीनत महल को। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य हिमरू और मशारू कपड़े की उत्पत्ति है? तो ये है महाराष्ट्र। नेक्स्ट, मंदिर वास्तुकला की शैली जो उत्तर भारत में लोकप्रिय हुई कहलाती है, तो ये है नागर शैली, नागर शैली। नेक्स्ट, 1913 में साहित्य गीतांजलि के लिए नोबेल पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो ये थे रविंद्रनाथ टैगोर। नेक्स्ट, मधुबनी चित्रकला का विकास किस राज्य में हुआ था? तो ये हुआ था बिहार के अंदर। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति बाहा उत्सव मनाती है? तो संथाली जनजाति जो है वो बाहा उत्सव मनाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 423, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो यह है दिल्ली के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 424, मुगल बादशाह अकबर ने अपने मकबरे के लिए उपयुक्त स्थल कहाँ चुना था? तो इनका जो मकबरा है वो है सिकंदरा के अंदर। नेक्स्ट, सिंधु घाटी सभ्यता का निम्नलिखित में से कौन सा स्थल कच्छ के रण जो कि गुजरात के अंदर है में स्थित है? तो यह है धोलावीरा। नेक्स्ट, लॉर्ड डलहौजी द्वारा कब्जा किया जाने वाला अंतिम क्षेत्र निम्नलिखित में से कौन सा था? तो ये था अवध। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन चंदेल राजा देववर्मन का उत्तराधिकारी था? तो ये था कीर्ति वर्मन। चंदेल राजा देववर्मन का उत्तराधिकारी था कीर्ति वर्मन। पचास रुपए के नए नोट पर दर्शाया गया जो चित्र पत्थर का रथ है वो किस स्थान पर स्थित है? तो यह है हम्पी। नेक्स्ट, चुंबक में कितने ध्रुव होते हैं? तो नॉर्थ पोल और साउथ पोल दो पोल होते हैं। नेक्स्ट, नर्मदा नदी का स्रोत इनमें से किस राज्य में स्थित है? तो यह है मध्य प्रदेश के अंदर अमरकंटक की पहाड़ियाँ। नेक्स्ट, ओजोन क्या है? तो ऑक्सीजन के तीन अणु मिलकर ओजोन का निर्माण करते हैं, ओ थ्री इसका फॉर्मूला है। नेक्स्ट, भारत कितने देशों के साथ अपनी समुद्री सीमा साझा करता है? तो सात देशों के साथ। नेक्स्ट, इनमें से किसका उपयोग गैस्ट्रिक एसिड को बेअसर करने के लिए किया जाता है? तो एंटा एसिड का। नेक्स्ट, मैक्रो इकोनॉमिक्स और जीडीपी में ट्रिपल पी का अर्थ क्या है? तो ट्रिपल पी की फुल फॉर्म होती है परचेजिंग पावर पैरिटी।
नेक्स्ट 435, मोहनजोदड़ो, हड़प्पा, थट्टा और तक्षशिला किस नदी किनारे लोकप्रिय पर्यटक आकर्षण है? तो यह सिंधु नदी किनारे ये सारे स्थल स्थित हैं। नेक्स्ट, सिंधु घाटी सभ्यता इनमें से किस युग की थी? तो ये थी कांस्य युग की। नेक्स्ट, एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैचों में दोहरा शतक बनाने वाले पहले क्रिकेटर कौन थे? तो ये थे बेलिंडा क्लार्क। और ये जब क्वेश्चन पूछा गया तो ऑप्शन में आपका रोहित शर्मा भी था, ठीक है, तो काफ़ी ज़्यादा बच्चे रोहित शर्मा टिक करके आ गए थे, ऐसा आपको नहीं करना है, बेलिंडा क्लार्क थे, ठीक है। चंद्रगुप्त मौर्य ने इनमें से किस यूनानी सेनापति के साथ शांति संधि हस्ताक्षरित की थी? तो ये की थी सेल्यूकस आई निकेटर के साथ। नेक्स्ट, इनमें से कौन भारत रत्न के पहले प्राप्त करता है? तो भारत रत्न सबसे पहले मिला था सी राजगोपालाचारी को। नेक्स्ट, इनमें से किसे स्वतंत्रता पूर्व युग में कलकत्ता का मेयर नियुक्त किया गया था? तो सुभाष चंद्र बोस को स्वतंत्रता पूर्व युग में कलकत्ता का मेयर नियुक्त किया गया था। नेक्स्ट, संविधान के अनुसार राज्य में मंत्रिपरिषद की न्यूनतम संख्या कितनी है? तो यह है 12। नेक्स्ट, इनमें से किस खेल व्यक्तित्व का मूल नाम कैशियस क्ले था? तो मोहम्मद अली का जो मूल नाम था वो था कैशियस क्ले। इनमें से किसने अनुवांशिक कोड की व्याख्या और प्रोटीन संश्लेषण में इसके कार्य के लिए नोबेल पुरस्कार जीता था? तो ये जीता था हर, हरगोविंद खुराना ने। नेक्स्ट, बिंदुसार और देवी धर्म इनमें से किस शक्तिशाली प्राचीन राजा के माता पिता थे? तो ये थे अशोक के। नेक्स्ट, भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम का जनक किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है विक्रम साराभाई को। नेक्स्ट, इनमें से कौन भारत रत्न से सम्मानित एक विदेशी नागरिक है? तो यह नेल्सन मंडेला। नेक्स्ट, ताप्ती नदी अंततः किसमें जाकर समाप्त हो जाती है? तो ये खंबात की खाड़ी के अंदर जाकर समाप्त हो जाती है ताप्ती नदी। नेक्स्ट, काजू इनमें से किस मिट्टी में सबसे अच्छा उगता है? तो ये उगता है लेटराइट मृदा के अंदर। नेक्स्ट, इनमें से कौन सा तिब्बती नववर्ष मुख्य रूप से जनवरी के अंत में या फरवरी की शुरुआत में लद्दाख में मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है लोसर, ठीक है, कहाँ पर मनाया जाता है? लद्दाख के अंदर, या तो जनवरी के अंत में या फरवरी के शुरुआत में। नेक्स्ट, इनमें से कौन सा एकमात्र स्तनपायी है जो अंडे देता है? तो यह है डक बिल्ड प्लेटिपस यानी बतख बिल प्लेटिपस। नेक्स्ट, शुष्क बर्फ है तो यह है ठोस कार्बन डाइऑक्साइड। नेक्स्ट, उन्नीस सौ इक्यानवे के आर्थिक उदारीकरण के बाद स्थापित पहला निजी क्षेत्र का बैंक कौन सा था? तो यह था ICICI bank. Next, cellular jail इनमें से किस स्थान पर स्थित है? तो यह है अंडमान और निकोबार के अंदर। नेक्स्ट, नेपाली लोग माउंट एवरेस्ट को किस नाम से पुकारते हैं? तो नेपाली लोग माउंट एवरेस्ट को सागर माथा के नाम से जानते हैं।
नेक्स्ट, इनमें से कौन भारत और पाकिस्तान की सीमा पर एक ज्वारीय मुहाना है? तो यह है सरक्रिक। सरक्रिक भारत और पाकिस्तान की सीमा पर एक ज्वारीय मुहाना है। नेक्स्ट, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान असम में भारत ध्वज फहराने के लिए मार्च करते समय इनमें से किस असमिया स्वतंत्रता सेनानी की मृत्यु हो गई थी? तो ये थी कनकलता बरुआ। नेक्स्ट, विश्व शिक्षक परियोजना की शुरुआत इनमें से किस प्रतिष्ठित व्यक्ति ने की थी? तो ये की थी एनी बेसेंट ने। नेक्स्ट, इनमें से किसे प्रकाश के प्रकीर्णन पर अपने काम और उनके नाम पर प्रभाव की खोज के लिए नोबेल पुरस्कार मिला था? तो ये मिला था सीवी रमन को। नेक्स्ट, बच्चों के लिए मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में सूचीबद्ध है? तो यह है अनुच्छेद 45 के अंदर। नेक्स्ट, हालांकि राज्यपाल को क्षमा करने की शक्ति प्राप्त है, वह इनमें से किसे क्षमा नहीं कर सकता है? तो यह है मौत की सजा। नेक्स्ट, संगम साहित्य में इनमें से किस राजवंश का उल्लेख है? तो यह है चोल राजवंश का। नेक्स्ट, इनमें से कौन मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित पहले व्यक्ति थे? तो ये थे लाल बहादुर शास्त्री। नेक्स्ट, संविधान सभा के कितने सदस्यों ने संविधान पर हस्ताक्षर किए थे? तो दो सौ चौरासी सदस्यों ने संविधान पर हस्ताक्षर किए थे। नेक्स्ट, परिवर्तनीय ऊर्जा साइक्लोट्रॉन परियोजना कोलकाता की स्थापना इनमें से किस प्रख्यात वैज्ञानिक ने की थी? तो की थी विक्रम साराभाई ने, जिसको जिनको भारतीय अंतरिक्ष विज्ञान का जनक भी कहा जाता है। नेक्स्ट, इनमें से कौन सी धातु ऑक्सीकरण और जंग से गुजरती है? तो यह है लोहा। नेक्स्ट, भारत में एटीएम शुरू करने वाला पहला बैंक कौन सा था? तो यह था एचएसबीसी बैंक। नेक्स्ट, इनमें से कौन सी मिट्टी अत्यधिक उपजाऊ है और भारत में सबसे अधिक मात्रा में पाई जाती है? तो यह जलोढ़ मृदा। नेक्स्ट, हर साल 19 नवंबर को किस रूप में मनाया जाता है? तो 19 नवंबर को मनाया जाता है विश्व शौचालय दिवस। नेक्स्ट, भारत के क्षेत्र के सबसे दक्षिणी बिंदु का स्थान कौन सा है? तो यह है इंदिरा पॉइंट। नेक्स्ट, सूर्य ग्रहण के दौरान क्या होता है? चंद्रमा की जो छाया है वो पृथ्वी पर पड़ती है। नेक्स्ट, इनमें से कौन सा उत्तराखंड के कुमाऊं क्षेत्र में किया जाने वाला एक लोकप्रिय लोक नृत्य है? तो यह छोलिया। नेक्स्ट, केला किस श्रेणी के पौधों से संबंधित है? तो यह है झाड़ी। नेक्स्ट, डुरंड रेखा पाकिस्तान और किस अन्य देश के बीच सीमा साझा कर, सीमा बनाती है? तो ये बनाती है अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच। नेक्स्ट, भारतीय ज्ञानपीठ एक शोध और सांस्कृतिक संस्थान जिसकी स्थापना 1944 में इनमें से किस प्रतिष्ठित व्यक्ति ने की थी? तो ये की थी साहू शांति प्रसाद जैन ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चार सौ पचहत्तर, कौटिल्य ने इनमें से किस सम्राट की सेवा की थी? तो इन्होंने चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल के दौरान अपनी सेवाएं दी थी। नेक्स्ट, एमिली शैंकेल इनमें से किस क्रांतिकारी नेता की पत्नी थी? तो ये थी सुभाष चंद्र बोस की। नेक्स्ट, उच्चतम न्यायालय के प्रत्येक न्यायाधीश की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो की जाती है राष्ट्रपति के द्वारा। नेक्स्ट, बृहदेश्वर मंदिर किस राजवंश के शासनकाल के दौरान बनाया गया था? तो ये बनाया गया था चोल राजवंश के शासनकाल के दौरान। नेक्स्ट, खेल रत्न पुरस्कार के पहले प्राप्तकर्ता कौन है? तो यह है विश्वनाथन आनंद। नेक्स्ट, टेनिस इतिहास में किसी भी पुरुष खिलाड़ी का सबसे अधिक ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट किसने जीते हैं? तो ये जीते हैं रोजर फेडरर ने। नेक्स्ट, भारत के परमाणु विज्ञान कार्यक्रम के जनक कौन है? तो ये हैं होमी जहांगीर भाभा। अंतरिक्ष विज्ञान के जनक हैं विक्रम साराभाई। कंफ्यूज नहीं होना है आपको। नेक्स्ट, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला सदस्यों में से कौन थी और तमलुक पुलिस स्टेशन मार्च के दौरान गोली मारकर हत्या कर दी गई थी? तो ये थी मातंगनी हाजरा। नेक्स्ट, एनी बेसेंट और लोकमान्य तिलक ने मिलकर कौन सा आंदोलन चलाया था? तो इन्होंने चलाया था all India home rule league. Next, Olympic पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान कौन है? तो ये है साक्षी मलिक। नेक्स्ट, भारत रत्न प्राप्त करने वाला एकमात्र फिल्म, फिल्म निर्माता कौन है? तो यह है सत्यजीत रे। नेक्स्ट, हिमालय की सबसे उत्तरी श्रेणी कौन सी है? तो यह है हिमाद्री। हिमालय की सबसे उत्तरी श्रेणी है हिमाद्री। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा बांध चंबल नदी पर बना है? तो यह है राणा प्रताप सागर बांध। नेक्स्ट, जब सिल्वर क्लोराइड को सूर्य के प्रकाश में रखा जाता है तो सिल्वर क्लोराइड का रंग बदलकर कैसा हो जाता है? तो ये होता है काला। ठीक है, जब सिल्वर क्लोराइड को सूर्य के प्रकाश में रखा जाता है तो इसका रंग बदलकर काला हो जाता है। नेक्स्ट, गांधी सागर बांध किस नदी पर है? तो ये है चंबल नदी पर। नेक्स्ट, कौन पद्म विभूषण से सम्मानित होने वाली पहली महिला नर्तकी है? तो यह सोनल मानसिंह। नेक्स्ट, चार मीनार किस शहर में स्थित है? तो यह है हैदराबाद के अंदर। नेक्स्ट, 715 में भारत पर आक्रमण करने वाला पहला अरब सेनापति कौन था? तो ये था मोहम्मद बिन कासिम। नेक्स्ट, भारतीय संविधान का कौन सा भाग आपातकालीन प्रावधानों से संबंधित है? तो यह है भाग 18। नेक्स्ट, सर थॉमस रो को सूरत में फैक्ट्री स्थापित करने का अधिकार किस मुगल सम्राट ने दिया था? तो ये दिया था जहांगीर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चार सौ पचानवे, प्राचीन ग्रंथ अर्थशास्त्र किसने लिखा था? तो ये लिखा था चाणक्य ने। नेक्स्ट, संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? तो ये थे राजेंद्र प्रसाद। नेक्स्ट, सविनय अवज्ञा आंदोलन निम्नलिखित में से किसके कारण बंद कर दिया गया था? तो ये किया गया था गांधी इरविन समझौता के कारण।
नेक्स्ट, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह किस चैनल द्वारा एक दूसरे से अलग होते हैं? तो ये होते हैं 10 डिग्री चैनल से। ये थोड़ा टाइपिंग मिस्टेक है। किस संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया था? तो ये था बयालीसवां संविधान संशोधन। नेक्स्ट, ट्रस्ट में सरकार द्वारा रखे गए धन को किसमें रखा जाता है? तो ये रखा जाता है सार्वजनिक खाता के अंदर। तो दोस्तों ये था हमारा पार्ट नंबर वन, जिसके अंदर हमने 500 क्वेश्चन डिस्कस कर लिए हैं। नेक्स्ट पार्ट के अंदर हम नेक्स्ट और लास्ट पार्ट रहेगा हमारा, उसके अंदर हम 500 क्वेश्चन नेक्स्ट वाले डिस्कस करने वाले हैं। और इनके साथ दोस्तों आप अपना करंट अफेयर तैयार कर लीजिएगा, ठीक है, आपको जीके के अंदर दिक्कत बिल्कुल भी नहीं आने वाली है। तो दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छा लगे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें। देखते हैं कितने बच्चे यहाँ पर लाइक करते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।